Hello students, welcome to ATP star Kota. तो देखिए बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा सवाल जो वो लेके आया हूं और इस टाइप के क्वेश्चंस की बच्चों पूरी सीरीज जो है वो आपके लिए लेके आने वाला हूं। बहुत सारे सवाल हम करेंगे और एक्चुअल में इसका पर्पज सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सोल्व करना नहीं होगा, इसका बेसिकली पर्पज रहेगा कि कैसे क्वेश्चन जो उसको अप्रोच किया जाता है, कैसे उसकी स्टार्टिंग जो उसके बारे में सोचा जाता है कि क्वेश्चन को देख के कैसे आइडिया लगाए कि भाई कौन से रास्ते जाना है, कैसे इस क्वेश्चन की सोल्विंग जो आपको स्टार्ट करनी है। तो इस टाइप के प्यारे प्यारे क्वेश्चंस आपके लिए लगातार आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई नोटिफिकेशन आपका मिस ना हो। बहुत ही अच्छे अच्छे लेवल के जो क्वेश्चंस है वो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे आज के इस वीडियो मैंने आपके लिए बच्चों jee advanced 2022 का एक वेक्टर का क्वेश्चन, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट भी इसके अंदर है, तो उसका क्वेश्चन बच्चों हम यहाँ पे सोल्व करने वाले हैं। तो ध्यान से समझते हुए चलना कि मैं क्या-क्या चीजें कर रहा हूं, है ना। आपको वो थॉट प्रोसेस जो है वो समझना है। थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा स्टार्टिंग में, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स जो रहेंगे आपके लिए बहुत ही नई रहेंगी, बट थोड़े वीडियोस के बाद में आप देखोगे कि खुद से भी आप क्वेश्चन जो उसको सोल्व कर पाओगे। तो ध्यान से समझना कि मैं कैसे क्वेश्चन को, आ, कैसे क्वेश्चन जो हिट करता है, कि कैसे क्या करना है उसमें, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले आई जे कैप के बारे में दे रखा वो आपको पता होता है। इसके बाद में क्या है, आपको तीन वेक्टर यार यहाँ पे गिवन है, A vector, B vector, C vector, जिसके अंदर कुछ अननोन्स आ रहे B two, B three, C one, C two, C three. इसके बाद में आगे बोला गया है कि ये तीन वेक्टर है और अब यहाँ पे दो कंडीशंस आपको गिवन है। एक है भाई B two B three equals to zero, एक है A vector dot B vector is equals to zero. उसके बाद में एक ये मैट्रिक्स गिवन है और चार ऑप्शंस आपके पास में गिवन है, आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो इसमें से ट्रू है। तो अगर मान लो कि मैं सबसे पहले ऑप्शंस पे नजर डालूं तो पहले ए डॉट सी दिख रहा है मेरे को, क्लियरली यहां से नजर आ रहा है कि अगर मैं सीधा ए डॉट सी लिखूंगा तो C one, C two, C three इस टाइप की चीज, टर्म्स के फॉर्म में आएगा, तो यहां से मैं डायरेक्टली नहीं बता पाऊंगा कि उसकी वैल्यू क्या होगी। तो इसका मतलब ये वाला जो एक्सप्रेशन है इसको तो पहले सिंप्लीफाई करना ही चाहिए, उसके बाद की बातें हैं सारी। चलिए, तो यार ये यहाँ पे एक थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स लिखा हुआ है, ये यहाँ पे थ्री क्रॉस वन का मैट्रिक्स लिखा हुआ है। तो जब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एक थ्री क्रॉस वन का मैट्रिक्स आएगा जो कि ये गिवन है। अब मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन ऑब्वियसली बात आपको आना चाहिए। तो अगर मैं यहां पे देखो मल्टीप्लाई करूं तो ये बन रहा है सबसे पहले माइनस का B two C three plus का बी थ्री सी टू। इसके बाद में अगर बच्चों इसके सेकंड एलिमेंट की बात करेंगे तो वो बनेगा सी थ्री माइनस का B three C one. Last element की अगर हम बात करेंगे तो माइनस का ये सी टू आएगा और ये लीजिए बच्चों प्लस का बी टू सी वन। अब ये इधर तीन एलिमेंट इन तीन एलिमेंट के इक्वल, यानी दो मैट्रिक्स इक्वल मैट्रिक्स गिवन है तो वो तब पॉसिबल है जब उनके सारे एलिमेंट्स वो आपस में इक्वल हो। तो इसका मतलब ये वाला एलिमेंट बेटा थ्री माइनस सी वन के इक्वल होना चाहिए, ये वाला element one minus C two के इक्वल होना चाहिए, ये वाला एलिमेंट जो है वो minus one minus C three के इक्वल होना चाहिए।
आई थिंक यहां तक आ, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अब आगे का जो इंपॉर्टेंट चीज आती है वो बहुत ही क्लियर सी बात है कि यहां पे इतने सारे अननोन्स है, C one, C two, C three, इसके बाद में बी टू, बी थ्री, यानी टोटल पांच अननोन है, तीन इक्वेशन है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इनकी वैल्यूज तो हम फाइंड नहीं कर पाएंगे और उसकी कोशिश भी हम नहीं करेंगे। अब अगली चीज आती है कि यार ये वाली जो टर्म्स है, क्योंकि पहला ऑब्वियस सी बात है कि पहला रिएक्शन अपना यही होगा कि भाई तीन इक्वेशन आई है तो इनमें हम जो अननोन जो वेरिएबल्स हैं उनको हम फाइंड कर सके, बट जैसा कि मैंने बताया कि भाई पांच अननोन है, तीन इक्वेशन है, वो तो फाइंड नहीं हो पाएगा। तो अगली चीज मैं ये सोचूंगा कि यार ये जो टर्म्स लिखी हुई है, जैसे यहां पे B two C minus B two C three plus B three C two आ रहा है, क्या ये वेक्टर के साथ में ऐसा मैं कुछ ऑपरेशन लगा सकता हूं, क्या इन vectors के साथ में ऐसा कुछ किया जा सकता है जिससे कि ये वाली चीज मिले बी टू सी थ्री। तो मेरे को जैसे मैंने बी टू सी थ्री देखा तो मेरे को समझ में आया कि अगर ये इससे मल्टीप्लाई हो जाए और बी थ्री सी टू यानी ये इससे मल्टीप्लाई हो जाए तो मेरा काम बन सकता है। फिर मैं आगे बढ़ा कि नेक्स्ट वाले में भी देखते, उसमें आ रहा है C three B three C one, तो मेरे को समझ में आया कि सी थ्री तब आएगा जब ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, बी थ्री सी वन तब आएगा जब ये इससे मल्टी, इतना आते मेरे को समझ में हो गया कि भाई ये इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई है, इसका मतलब ये जरूर B vector cross C vector जो वो लिखा हुआ। अब देखो अगर मान लो मैं आपको एक बार B vector cross C vector find करके दिखाऊं तो ये क्या आएगा, one B two B three C one C two C three, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट हम डिटरमिनेंट की हेल्प से वही फाइंड करते हैं। तो ये यहां से देखो क्या मिल रहा आपको, B two C three minus का B three C two I cap, फिर उसके बाद में माइनस का सी थ्री माइनस का B three C one J cap, फिर C two minus B two C one K cap. अब अगर आप यहां पे थोड़ा सा इससे अगर मैच कर लो तो आई थिंक आप चीजों को समझ पाओगे। <coughs> ये देखो पूरा का पूरा ये लिखा हुआ था, अब देखना ध्यान से मैं क्या लिख रहा हूं इसको, B vector cross C vector ये लिखा हुआ था, ये चीजें मेरे को समझ में आ गई। B vector cross C vector मैंने क्यों किया, आई होप ये बात आपको समझ में आई होगी, क्योंकि ऐसा नहीं कि मैंने ऐसे ही अंधाधुंध तुक्के में बी क्रॉस सी कर दिया, मेरे को टर्म्स दिख रही थी। चलिए अब ये देखो B three C two B two C three, ये जो एक्सप्रेशन लिखा, अगर मैं इसकी वैल्यू लिखूं तो इसकी वैल्यू बेटा सी वन माइनस का थ्री आ रहा है माइनस, फिर अगला है सी थ्री माइनस का, ये ऐसी कैसी यानी वन माइनस का सी टू जे कैप आ रहा है, फिर सी टू यानी कि इसकी वैल्यू जो वो वन प्लस का सी थ्री के कैप आ रहा है, ऐसा आ गया। चलिए इसको देखो फर्दर सिंप्लीफाई करूं तो सी वन आई कैप आ रहा है, सी टू जे कैप आ रहा है, सी थ्री के कैप आ रहा है, एक वेक्टर तो ये आ गया। इसके अलावा माइनस का थ्री आई कैप आ रहा है बच्चों, माइनस का जे कैप आ रहा है, प्लस का के कैप आ रहा है। वापस से अगर मैं आ जाऊं यहां पे तो आप यहां से देख पाओगे कि यार ये जो लिखा हुआ ना, ये लेफ्ट हैंड साइड में तो बी क्रॉस सी था, ये जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ वो कुछ नहीं है, सिर्फ सी वेक्टर लिखा हुआ है। चलिए तो ये सी वेक्टर आ गया। अगर आप इसमें से माइनस कॉमन ले लोगे तो थ्री वन one, three one minus one, three one minus one A vector लिखा हुआ था, तो ये लीजिए C vector minus A vector. तो आपने यार यहाँ से एक रिजल्ट एस्टेब्लिश कर लिया है, B vector cross C vector is equals to C vector minus A vector. अभी भी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, अभी तो बहुत संघर्ष बाकी है सवाल में। <coughs> सॉरी, चलिए अब देखो, अब हम आते हैं ऑप्शंस पे कि अपने को चाहिए क्या जीवन में। एक तो ए डॉट सी चाहिए भाई, एक बी डॉट सी चाहिए। मेरे को यहाँ से क्लियरली इस बात का अंदाजा हो चुका है कि अगर मैं बी क्रॉस सी का बी के साथ में डॉट प्रोडक्ट ले लूँ या फिर सी के साथ डॉट प्रोडक्ट ले लूँ तो दोनों ही केस में ये जीरो होगा। यस और नो? बी क्रॉस सी का अगर बी के साथ डॉट प्रोडक्ट या सी के साथ डॉट प्रोडक्ट लूँगा तो दोनों केस में जीरो होगा। अब बी के साथ लेना चाहिए या सी के साथ लेना चाहिए, वो अगला सवाल आता है। तो बी के साथ लेना चाहिए, क्यों लेना चाहिए? क्योंकि बी डॉट सी आएगा जो कि अपने को चाहिए, यहाँ पे ए डॉट बी आएगा जो कि अपने को गिवन है। तो अगर मैं यहाँ से इसका बी के साथ में क्या कर रहा हूँ, डॉट प्रोडक्ट, तो ये जीरो आ गया, ये B vector dot C vector आ गया, ये माइनस का A vector dot B vector. A dot B आपको बेटा क्वेश्चन में जीरो गिवन था, यानी यहाँ से B vector dot C vector जो वो जीरो आ गया, यानी ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो गया पहला। चलिए एक ए डॉट सी के बारे में भी बात कर रहा है। ए डॉट सी कब मिलेगा? जब मैं इसका सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट करूँगा। तो सी के साथ अगर डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो अगेन देखो लेफ्ट हैंड साइड बेटा जीरो बन गई, सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट किया तो ये सी वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आ गया, माइनस का A vector dot C vector, यानी यहाँ से A vector dot C vector आपके पास में सी वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आ चुका है। जबकि ये बोल रहा था कि ए डॉट सी जो वो जीरो, क्योंकि but C one C two C three जो जीरो तो है नहीं भाई, तो इसका मतलब ये ऑप्शन जो वो गलत हो गया। अब अपना अपना अगला फोकस है बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए और सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए। अब देखो सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड के लिए ये यहाँ से कुछ ना कुछ रिजल्ट जो है वो तो मेरे को आता हुआ नजर आ रहा है कि भाई सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड यहाँ से आ सकता है। ध्यान से देखना जरा क्या रिजल्ट आ चुका था मेरे पास में, A vector dot C vector is equal to C vector के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ये आ चुका है। साथ में ए वेक्टर आपको गिवन है, ए वेक्टर है three one minus one, A vector मैं लिख देता हूँ यहाँ पे थ्री, आई थिंक वन था या माइनस वन था, एक बार चेक कर लेते हैं, three one minus one, three one minus one. तो इसका मतलब ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड यार आपके पास में है एंड वो है अंडर रूट इलेवन। चलिए अब देखो ध्यान से ए डॉट सी क्या होगा, ए वेक्टर होगा, सी वेक्टर होगा, इनके बीच का एंगल सपोज कुछ थीटा यानी कॉस थीटा, ये लीजिए सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो यहाँ से देखो जरा सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड जो वो कितना आया, ए वेक्टर का ये था अंडर रूट इलेवन और ये बन गया कॉस थीटा। अब यार आपको पता है कि ये एंगल कुछ भी हो कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू जो वो इलेवन हो सकती है, यानी इसकी सी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है वो हमेशा less than equals to under root eleven रहेगा।
अब ऑप्शन में चेक कर लेते हैं कि ऑप्शन में क्या बोला था भाई इसने। ऑप्शन में बोला था कि भाई सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड अंडर रूट इलेवन से हमेशा कम रहेगा, इसका मतलब ऑप्शन डी जो वो भी क्या हो गया इसका करेक्ट आंसर। चलिए अब यार बात करते हैं बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड के बारे में। ये एक और नया स्ट्रगल है। बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड अगर आप यहां से देख पा रहे हो बेटा, बी वेक्टर का अगर मैग्नीट्यूड देख पा रहे हो तो बी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है that is one plus B two square plus का बी थ्री स्क्वायर। अब वन तो आपके पास में, इसका मतलब अब आपको बी टू स्क्वायर प्लस में बी थ्री स्क्वायर चाहिए। अभी देखो हमने एक रिजल्ट का यूज नहीं किया, ये यहां पे बी वेक्टर जो है वो दिया था I cap plus B two J cap plus का बी थ्री के कैप, और बच्चों A vector dot B vector आपको जीरो गिवन था। ध्यान से देखना, ए डॉट बी जीरो है यानी three plus B two minus का B three equals to zero, यानी यहां से बी टू माइनस का बी थ्री जो है वो आ गया माइनस का थ्री। अपने को भी यही रिजल्ट चाहिए, बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए तो B two square plus B three square की वैल्यू के बारे में पता होना चाहिए कि इसकी वैल्यू क्या हो सकती है। और बी टू स्क्वायर प्लस में बी थ्री स्क्वायर बेटा कब मिलेगा, जब यहां पे स्क्वायरिंग कर दूंगा तो बी टू स्क्वायर प्लस में बी थ्री स्क्वायर की जो वैल्यू है वो आ गई यहां से nine plus two times of B two B three. अभी भी लोचा खत्म नहीं हुआ, बी टू बी थ्री की वैल्यू जब तक पता नहीं होगी तब तक कैसे काम चलेगा, लेकिन बी टू बी थ्री का प्रोडक्ट आपको गिवन है, आ जाइए कहीं ना कहीं गिवन था, ये रहा बी टू इंटू में बी थ्री ग्रेटर देन जीरो, यानी बी टू बी थ्री की वैल्यू बेटा कैसी है आपके पास में, पॉजिटिव है। अगर बी टू बी थ्री आपके पास में पॉजिटिव है तो क्या मैं यहां से ऐसा बोल सकता हूं कि भाई बी टू इसकी वैल्यू जो वो हमेशा ग्रेटर देन नाइन होगी। बी टू बी थ्री अगर पॉजिटिव है तो इसकी वैल्यू हमेशा नाइन होगी। अगर इसकी वैल्यू हमेशा सॉरी नाइन से बड़ी होगी, अगर इसकी वैल्यू हमेशा नाइन से बड़ी होगी, सॉरी ये बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड था, तो बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड नाइन प्लस वन, क्या ये हमेशा अंडर रूट टेन से बड़ा होगा? क्या ये हमेशा अंडर रूट टेन से बड़ा होगा? बताओ जरा इस बात को। और ऑप्शन सी में देखो जरा क्या बोला गया था, यही बोला गया था, इसका मतलब ऑप्शन सी जो वो भी बच्चों क्या होगा, करेक्ट आंसर। तो बी सी डी इसके करेक्ट आंसर्स हैं। आई होप आपको पूरा एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। और भी बच्चों अलग-अलग क्वेश्चन अलग-अलग चैप्टर से आपके लिए लेके आता रहूंगा इसी टाइप के भोकाली क्वेश्चन। तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हो कि सबसे पहले आपको कौन से चैप्टर्स पे बच्चों क्वेश्चन जो वो चाहिए। Okay students, best of luck.